Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से सेशन में। हम कर रहे हैं measures of central tendency and dispersion और आज इसका टेंथ लेक्चर है। हम लोगों ने रेंज शुरू करके कल खत्म कर दिया था और आज हम लोग Mean Deviation को स्टार्ट करेंगे। Mean Deviation का आज पहला लेक्चर है। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, ये मेरे बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जिसको आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा शेड्यूल है, शेड्यूल आ जाए मेरे भाई, ये मेरा शेड्यूल है। तो दिसंबर 23 के स्टूडेंट्स के लिए रोज सुबह 10 बजे यहाँ पर यूट्यूब पर आपकी क्लास होती है और एकाग्रता बैच में, अनअकैडमी प्लस के एकाग्रता बैच में रोज सुबह सवा दस बजे आप लोगों की क्लास होती है। इसके लिए आपको अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना होता है, वो आप लेकर ये वाला बैच ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वर्चुअल लाइब्रेरी का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आपको मेरे पुराने सभी सेशंस के, सभी चैप्टर्स के डिटेल्ड सेशंस के लिंक्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको कॉम्प्रिहेंसिव रिविजन्स भी मिल जाएंगे, आपको supersonic revisions, middle stump out, mind map revisions, बहुत सारी क्विजेस और भी बहुत कुछ वहां पर मिल जाएगा। So do check that out as well. Let's get started with today's session. Measures of central tendency हम लोग पूरा का पूरा कंप्लीट कर चुके हैं and now we are going to do measures of dispersion. हम लोगों ने कल से मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन को स्टार्ट कर दिया था और मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन में मैंने आप लोगों को बताया था कि डिस्पर्जन का मतलब होता है कि आपका डेटा कितना फैला हुआ है। डिस्पर्जन का मतलब होता है scatteredness of of your data, right? तो आपका डेटा कितना फैला हुआ है उसको मेजर करने के लिए, उसको नापने के लिए जितने भी हमारे पास टूल्स होते हैं वही आपके मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन के अंदर आ जाते हैं, राइट। अब हमारे पास मेजरली चार टूल्स होते हैं, range, mean deviation, standard deviation and quartile deviation. मैंने आपको कल यह भी बताया था कि हर मेजर ऑफ डिस्पर्जन अपने साथ अपनी वाइफ के साथ आता है, राइट। तो रेंज की वाइफ है coefficient of range, mean deviation की वाइफ है coefficient of mean deviation, standard deviation की वाइफ है coefficient of variance, quartile deviation की वाइफ है coefficient of quartile deviation, right. लेकिन इनकी वाइफ्स करती क्या है, इनकी वाइफ्स का रोल क्या है, ये अभी हम लोग तीन चार क्लासेस के बाद सीखेंगे कल। लेकिन हम लोगों ने कोएफिशिएंट ऑफ रेंज को निकालना का प्रोसेस सीख लिया, राइट। एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। रेंज हम लोगों ने जो पढ़ा था कल, रेंज क्या होता था? Range is simply the difference between the largest observation and the smallest observation, right? Individual series में range is simply the difference between the largest observation and the smallest observation, और कंटिन्यूअस सीरीज में it was upper most class boundary minus lower most class boundary, ठीक है। आप बोलोगे सर डिस्क्रीट सीरीज का, once again largest observation minus smallest observation, ठीक है। In instead of रटोइंग the discrete, continuous and individual, you should understand the meaning, ठीक है, कि रेंज का मतलब क्या होता है। रेंज का मतलब होता है आपका डेटा कितना फैला हुआ है, किस कोने से लेकर किस कोने तक आपका डेटा फैला हुआ है, राइट। तो एक जो चीज हम लोगों ने कल रेंज के बारे में इसके रेंज में इसके बारे में बात की थी, राइट। और हम लोगों ने बात किया था सर रेंज की प्रॉपर्टी के बारे में। रेंज की प्रॉपर्टी क्या होती है? रेंज की या इनमें से जितने भी मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन आपको दिख रहे हैं, ये चारों ही मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन में हम लोगों ने एक प्रॉपर्टी कल डिस्कस की थी कि all these measures of dispersion are unaffected because of change in origin, right? All these measures of central tendency ये चेंज इन ओरिजिन से भी अफेक्ट होते हैं और चेंज इन स्केल से भी अफेक्ट होते हैं, राइट। इसका हम लोगों ने पूरा प्रॉपर एग्जाम्पल मीन में करके देखा था, ठीक है। और रेंज में कल भी मैंने आप लोगों को करके दिखाया था कि कोई भी मेजर ऑफ डिस्पर्जन, कोई भी मेजर ऑफ डिस्पर्जन आपका चेंज इन ओरिजिन से उतना अफेक्ट नहीं होता है, सॉरी चेंज, हाँ चेंज इन ओरिजिन से बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होता है, लेकिन चेंज इन स्केल से अफेक्ट होता है, राइट। उसमें भी मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी measure of dispersion change in scale से भी सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव प्रोपोर्शन में अफेक्ट होता है, राइट। तो आप लोगों को याद होगा कल हम लोगों ने मॉड्यूलस फंक्शन के बारे में बात की थी, कल हम लोगों ने एब्सोल्यूट वैल्यू के बारे में बात की थी, राइट। क्या था? मॉड्यूलस फंक्शन को नेगेटिविटी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर आप अगर आप कोई भी नेगेटिव नंबर डालोगे तो वो उसको पॉजिटिव करके आप लोगों को बाहर फेंकेगा, ठीक है। एग्जैक्टली, मॉड्यूलस फंक्शन के अंदर बिल्कुल भी नेगेटिविटी के, के लिए कोई जगह नहीं है। उसके अंदर आप माइनस टू डाल दो तो वो प्लस टू बाहर फेंकेगा, उसके अंदर अगर आप माइनस सिक्सटी डालो तो वो प्लस सिक्सटी बाहर फेंकेगा, राइट। तो रेंज में जब आपके पास x का रेंज दिया हुआ हो, x और y आपके दो वेरिएबल्स हो जो आपस में a प्लस बी एक्स करके लिंक्ड हो, और आपके पास x की रेंज पता हो और आपको y की रेंज निकालनी है, तो फिर y की रेंज कैसे निकलती है? a plus b into x की range, no, modulus of b into x की रेंज, ठीक है। पहले तो इसको ऐसे देखो, b इंटू एक्स की रेंज और b में भी क्या, modulus of b into x की रेंज, मतलब b की जो भी वैल्यू आएगी you multiply it with the range of x, but positive value of b is to be multiplied with the range of x। तो आई होप ये वाली बात आप लोगों को यहां तक समझ में आ चुकी है। Today we have to discuss mean deviation. Sir बहुत ही सिंपल है, आज की क्लास में एक्चुअली ये पूरी क्लासेस में जितने भी स्टूडेंट्स रटने वाले होंगे उनको अफसोस की बात है कि नहीं समझ में आ पाएगा, ठीक है। अगर आप फॉर्मूला रटने वाले होगे, अगर आप कॉन्सेप्ट्स को इग्नोर करने वाले होगे, अगर आप क्वेश्चन में सिर्फ ये देखोगे कि ये वाली वैल्यू किस फॉर्मूले में किस, किस पैरामीटर के अंदर पुट की जाए, तो आपको ये सारी चीजें समझ में नहीं आएंगी, right. So it's always better कि you keep your minds open, keep your brains open and understand what I am trying to explain to you, क्योंकि अगर सिर्फ रटवाना होता तो it would have been very easy for me to just tell you the formulas और मैं आप लोगों को रटवा देता। कल रेंज की प्रॉपर्टी समझाने में मैं इतना टाइम स्पेंड ही नहीं करता जितना टाइम मैंने कल आप लोगों के साथ स्पेंड किया रेंज में। अदरवाइज आप देखो ना, range is hardly a topic of 15 minutes, ठीक है। फिर भी कल पूरा एक घंटा क्यों लगा? क्योंकि हम लोग प्रॉपर इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग के साथ इन चीजों को समझ रहे हैं, ठीक है। Alright, so let's begin with mean deviation. Mean deviation क्या होता है? Mean deviation is the average of absolute deviations. Mean deviation is the average of mean deviation is the average of absolute deviations from an appropriate measure of central tendency. Sir अभी तो कुछ भी समझ में नहीं आया, ठीक है, मुझे 10 मिनट दो और ये वाली लाइन ऐसी हो जाएगी कि किस बेवकूफ को ये लाइन समझ में नहीं आएगी। आप लोग ऐसे बोलोगे अरे यार ये था इस लाइन का मतलब, मतलब अभी even if this line is not making any sense to you, ठीक है, जस्ट गिव मी 10 मिनट्स और उसके बाद this line will make so much perfect sense to you that you will be like यार ये वाली लाइन इतनी सिंपल तो थी, किसको नहीं समझ में आएगी। Just give me 10 minutes, alright.
Okay, so mean deviation is the average of the absolute deviations from an appropriate measure of central tendency. This appropriate measure of central tendency could be mean, median or mode. Coefficient of mean deviation का ये वाला फॉर्मूला होता है और mean deviation about A upon A into 100। और यहाँ पर A क्या है? A is the appropriate measure of central tendency. मेरी बात आप बहुत ध्यान से सुनना। I'll explain this to you with the help of a question. ठीक है, I'll explain this to you with the help of a question, right? Individual series में mean deviation का ये फॉर्मूला होता है। फॉर्मूले को मारो गोली, फॉर्मूले को मारो गोली। मैं आप लोगों को इस क्वेश्चन के जरिए पूरा प्रोसेस आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। आप लोग अभी सिर्फ इतना समझो, सिर्फ इतना समझो कि Mean Deviation का मतलब होता है डिविएशंस का मीन। क्या मतलब होता है? डिविएशंस का mean. Understand the term. Term आपसे क्या कह रहा है? You know, I am honestly telling you, ये जो, जो भी फॉर्मूले मैंने लिखे ना, मुझे बिल्कुल याद नहीं रहते ये फॉर्मूले, ठीक है। I honestly do not remember the formulas. और अगर आपने सिर्फ फॉर्मूले याद करने की कोशिश की ना, तो there be so many questions जहां पर आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है, क्योंकि आपने समझा हुआ तो होगा नहीं, और उसके बाद वो थोड़े लंबा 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 होता जाएगा और फिर वो आपसे सॉल्व नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो once again I am warning you, ठीक है, मैं केविएट दे रहा हूं आप लोगों को कि आप लोग please do not go about just the formula. हो सकता है कोई रिवाइंड करके बस ये वाला फॉर्मूला देख ले और फटाफट से इसको सॉल्व करके यहाँ पर चैट बॉक्स में बताने लग जाए answer A B C whatever the answer is, I don't know, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग इस चीज को समझ लेते हो ना, बहुत मजा आएगा। Understand the meaning, understand the meaning of the term mean deviation. Mean deviation का मतलब होता है डिविएशंस का मीन, डिविएशंस का मीन। सर डिविएशंस का क्या मतलब होता है? डिविएशंस का मतलब तो हम लोगों ने बात की थी डिफरेंसेस, ठीक है, डिविएशंस मतलब डिफरेंसेस। अब दो सवाल उठते हैं, दो सवाल उठते हैं। अच्छा, यहां तक तो सबको आ गया होगा, Mean Deviation का मतलब डिविएशंस का mean, this must be making perfect sense to all of you, ठीक है। Mean Deviation का मतलब डिविएशंस का mean, mean of deviations. Basically ये मीन ऑफ डिविएशंस होना चाहिए, यहां पर ये लोग ऑफ को लिखते नहीं है, ठीक है। तो Mean Deviation का मतलब क्या होता है? मीन ऑफ डिविएशंस, डिविएशंस का मीन। अब दो सवाल आते हैं, डिविएशंस का मतलब डिफरेंसेस, डिफरेंसेस कहां से? From where, differences from where, ठीक है। और ये जो मीन है, कौन सा वाला mean? Arithmetic mean, geometric mean या हार्मोनिक मीन? तो मैंने आप लोगों को बताया था, unless specified in the question, unless specified anywhere, you always take what? You always take arithmetic mean, you always take arithmetic mean. अब मेरी बात और बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है।
Mean deviation का मतलब डिविएशंस का मीन, डिविएशंस का मतलब डिफरेंसेस। डिफरेंसेस अगर आपको लेने हैं तो डिफरेंसेस कहां से लेने होंगे? From where, differences from where, ठीक है। इतना समझ में आ गया है कि इस ऑब्जर्वेशन का डिफरेंस लेना होगा, लेकिन डिफरेंस कहां से लेंगे अभी बात करेंगे। इस ऑब्जर्वेशन का डिफरेंस लेना होगा, डिफरेंस कहां से लेंगे अभी बात करेंगे। इस ऑब्जर्वेशन का डिफरेंस लेना होगा, इसका डिफरेंस लेना होगा, इसका डिफरेंस लेना होगा, इसका डिफरेंस लेना होगा। जब इन सब के डिफरेंसेस आ जाएंगे, जब हमारे पास इन सभी ऑब्जर्वेशंस के डिफरेंसेस आ जाएंगे, उन डिफरेंसेस का क्या करना है, उन डिफरेंसेस का अरिथमेटिक मीन लेना है, उन डिफरेंसेस का अरिथमेटिक मीन लेना है, ठीक है। मैं फिलहाल आप लोगों को एक चीज बता दे रहा हूं, मैं फिलहाल आप लोगों को एक चीज बता दे रहा हूं। सपोज, सपोज आपको डिफरेंस लेना है फ्रॉम 20, सपोज आपको डिफरेंस लेना है फ्रॉम 20, ठीक है। 5 का डिफरेंस 20 से क्या होगा? Minus fifteen, five minus twenty is minus fifteen, eight minus twenty is minus twelve, ten minus twenty is minus ten, ten minus twenty is minus ten, twelve minus twenty is minus eight, nine minus twenty is what? Minus eleven, nine minus twenty is minus eleven. एक कोई पॉइंट है उससे आपने हर ऑब्जर्वेशन का डिफरेंस ले लिया, ठीक है। अब इन डिफरेंसेस का आपको ले लेना है arithmetic mean, that's freaking it. इनका ले लो अरिथमेटिक मीन, 1 2 3 4 5 6, ठीक है, ये चीज है। यहां तक समझ में आ रहा है? डिफरेंसेस का एवरेज, डिविएशंस का एवरेज, ठीक है। Mean deviation मतलब डिविएशंस का मीन, डिविएशन आपने ले लिया। अभी ये 20 कहां से आया मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। You have to be patient with me, right. So 20 से आपने हर ऑब्जर्वेशन का मीन लिया, डिफरेंस लिया, उन सभी डिफरेंसेस का आपने ले लिया अरिथमेटिक मीन, आपका आ गया Mean Deviation. I hope यहां तक बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। अब यहां पर एक छोटा सा ट्विस्ट ये है, एक छोटा सा ट्विस्ट ये है कि सर ये जितनी भी नेगेटिव वैल्यूज है ना, डिफरेंसेस सारे के सारे नेगेटिव आए हैं, you have to take the average of positive deviations, ठीक है। एब्सोल्यूट डिविएशंस, कल बताया था एब्सोल्यूट का मतलब, ठीक है। एब्सोल्यूट का मतलब अगर कोई नेगेटिव वैल्यू भी आ रही है तब भी उसको आप पॉजिटिव मान लो, तब भी आप उसको पॉजिटिव मानो, तो that is your absolute deviation, ठीक है, that is your absolute value. मतलब कि आपको माइनस पंद्रह, माइनस बारह, माइनस दस, माइनस दस, माइनस आठ और माइनस ग्यारह का मीन ले, क्या का मीन लेना है? नहीं, आपको मीन लेना है पंद्रह, बारह, दस, दस, आठ, ग्यारह।
ये होगा आपका, ठीक है। तो correction, when I was saying कि डिविएशंस का मीन, क्या मैं कह सकता हूं एब्सोल्यूट डिविएशंस का मीन? यस, अब मैं कह सकता हूं, ठीक है, क्योंकि अगर डिविएशंस की मुझे पॉजिटिव वैल्यू ही लेनी है, अगर मुझे डिविएशंस की पॉजिटिव वैल्यू लेनी है तो can I से एब्सोल्यूट डिविएशंस का मीन? यस, बिल्कुल मैं कह सकता हूं एब्सोल्यूट डिविएशंस का mean. Very good, very good. अभी भी समझ, अभी भी सवाल ये आ रहा है डिविएशन कहां से लेंगे, ठीक है। अब बहुत सारी चीजें क्लियर होती भी दिखाई दे रही हैं। Mean deviation, डिविएशंस का मीन, डिविएशंस का mean, rather I should say absolute deviations का मीन, एब्सोल्यूट डिविएशंस का अरिथमेटिक मीन। अब डिविएशन कहां से लेना है? डिविएशन लेना है कहां से? ये 20 है वहीं, ये 20 से नहीं लेना है। डिविएशन आपको लेना है from an appropriate measure of central tendency, ठीक है। There are three measures of central tendency, mean, median and mode, ठीक है। There are three measures of central tendency, mean, median and mode. आपको या तो मीन से डिविएशंस लेने होंगे, या तो मीडियन से डिविएशंस लेने होंगे, या तो मोड से डिविएशंस लेने होंगे। सर हमें कैसे पता चलेगा हमें किस क्वेश्चन में कहां से डिविएशंस लेने? क्वेश्चन में दिया है। What is the mean deviation about mean. आपको मीन से डिविएशंस लेने हैं, आपको मीन से डिविएशंस लेने हैं। It's as simple as that, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, डिविएशंस कहां से लेने हैं? From an appropriate measure of central tendency, ठीक है। What are the three measures of central tendency? Mean, median, mode, right? हमें कैसे पता चलेगा कब कौन से क्वेश्चन में कौन सा measure of measure of central tendency appropriate होगा? सवाल बताएगा, ठीक है। सवाल क्या कह रहा है? Mean deviation निकालो। कहां से Mean Deviation निकालो? About the mean. About the mean का मतलब appropriate measure of central tendency is mean. मैंने आप लोगों को कल बताया था कि measures of dispersion will not let you forget measures of central tendency, ठीक है। अगर ये बोल देता कि अबाउट द मीडियन निकालो तो आप पहले मीडियन निकालते, उसके बाद डिविएशंस लेते, एब्सोल्यूट डिविएशंस लेते, उनका एवरेज लेते, दैट्स इट, ठीक है। एक बार मैं जल्दी से समराइज कर दे रहा हूं और मैं इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करके आपको बता रहा हूं। Mean deviation, mean deviation, mean deviation का मतलब होता है डिविएशंस का मीन, रादर एब्सोल्यूट डिविएशंस का मीन। कौन सा मीन? Arithmetic mean. डिविएशंस कहां से लेने? From an appropriate measure of central tendency. कौन बताएगा appropriate measure of central tendency? Question बताएगा। That's it, that's it. इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं, उसके बाद आप लोगों को वापस Mean Deviation की डेफिनेशन में ले जाऊंगा, तो आप लोग बताओगे कि कितना आराम था, कितना आसानी से समझ में आ जाता। ठीक है, अभी आपको अबाउट मीन चाहिए तो आपको मीन निकालना पड़ेगा। मीन किसका निकालोगे? इन नंबर्स का मीन निकालोगे। कैलकुलेटर देवता आपकी आवश्यकता आ गई है। <clears throat> कैलकुलेटर देवता, what is the mean? 5 plus 8, 5 plus 8 plus 10 plus 10 plus 12 plus 9 is equal to divided by 6। Mean कितना आया? 9 आ गया मीन, वेरी गुड।
Keshupriya, Tasmiya Khan, Qutubuddin, Abhay Kumar, star Gautam, Anushka Sahu, very good. Baahubali team का छोटा भाई आर्यन मित्तल, मीन आ गया नाइन, ठीक है, तो एक्स बार आ गया आपका नाइन। अब आपको लेने हैं एब्सोल्यूट डिविएशंस, अब आपको लेने हैं एब्सोल्यूट डिविएशंस, मतलब five minus nine, five minus nine, और यहां पर मैं लगाऊंगा मॉड्यूलस साइन, जिससे फाइव माइनस नाइन करने के बाद अगर माइनस फोर आता है तो क्योंकि ये मॉड्यूलस साइन है ये उसको प्लस फोर में कन्वर्ट कर देगा, ये उसको प्लस फोर में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। Plus eight minus nine, eight minus nine modulus में, फिर plus ten minus nine, ten minus nine ये भी मॉड्यूलस में, फिर टेन माइनस नाइन ये भी मॉड्यूलस में, फिर twelve minus nine, twelve minus nine ये भी मॉड्यूलस में, और plus nine minus nine, nine minus nine ये भी मॉड्यूलस में, whole divided by six, whole divided by six. I hope यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं आ रही है। You have to take the absolute deviations और उनका आपको एवरेज लेना है। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो, कैलकुलेटर पर एब्सोल्यूट कैसे करोगे? दिमाग लगाकर, रटना नहीं होगा, मैं बता रहा हूं, रट के कोई इन क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएगा, रटना बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। You have to apply your brains, you have to be attentive, you have to be alert, you have to be vigilant, ठीक है। देखो five minus nine, five minus nine क्या आ रहा है? माइनस फोर आ रहा है। You have to convert it into positive four, तो ये प्लस माइनस वाला साइन दबा दो, प्लस में हो गया ये, ठीक है। माइनस फोर आ रहा था, आपने प्लस माइनस वाला बटन जैसे ही दबाया ये प्लस फोर हो गया। अब इसको डाल दो मेमोरी में, ठीक है, ये हो गया। अब इधर देखो eight minus nine, eight minus nine is equal to minus one आ रहा है, प्लस माइनस वाला बटन दबाओ, प्लस वन हो गया, एम प्लस। फिर ये ten minus nine, ten minus nine is equal to already plus one आ रहा है, क्या आप माइनस वन दबाओगे? क्या आप यहां पर माइनस वन वाला बटन दबाओगे? नहीं, ऑलरेडी प्लस में है ना वैल्यू। अब अगर आपने प्लस माइनस वाला बटन दबा दिया तब तो ये नेगेटिव वन बन जाएगा ना। That's why I am saying कि कोई भी ट्रिक रटवा नहीं सकता आपको, ठीक है। सो, कई सारे लोग ना ट्रिक्स के पीछे भागते हैं, बहुत गलत करते हैं। गलत इसलिए करते हैं क्योंकि ट्रिक यार हर क्वेश्चन के लिए, trick is what, trick is just a method of doing a question faster, ठीक है। और वो फास्टर कैसे आएगा? वो आपको लगातार प्रैक्टिस से आएगा, वो आपको समझ में आएगा ना, वो आपको समझ में आएगा कि कैसे इसको तेजी से सॉल्व कर सकते हो। नाउ ten minus nine already one आ गया है, तो क्या आप इसमें प्लस माइनस वाला बटन दबाओगे? कोई मतलब ही नहीं है प्लस माइनस वाला बटन दबाने के लिए, डायरेक्टली इसको एम प्लस कर दो। फिर next ten minus nine, ten minus nine is equal to फिर से प्लस वन आया, एम प्लस।
फिर 12 minus 9, 12 minus 9 is equal to plus 3 आया, m प्लस, और उसके बाद 9 minus 9, 9 minus 9 is equal to 0 है, m प्लस, ठीक है, MRC divided by 6, 1.6666 आ गया। Answer is option A. I hope सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे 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 बोलो निष्ठे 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 निष्ठे। And now let me take you to the definition. Mean deviation is the average of the absolute deviations from an appropriate measure of central tendency. अब ये किसको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, किसको समझ में नहीं आया बोलो निष्ठे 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 निष्ठे, ठीक है। अब ये डेफिनेशन किसको समझ में नहीं आएगी, एकदम क्लियर है ना। Mean deviation is what, deviations का मीन डिविएशन, मीन को हम लोग यहां पर बोल रहे हैं average. Mean deviation is the average, average किसका average, of the absolute deviations, absolute deviations, ठीक है, डिफरेंसेस का पॉजिटिव वैल्यूज, एब्सोल्यूट डिविएशंस का आपको मीन लेना है from an appropriate measure of central tendency, that's it. बस इतनी सी बात है। आई होप ये वाली चीज सबको समझ में आ रही है, ठीक है। Easy peasy but not lemon squeezy, that's great, that is just amazing, thank you so much everyone. चलो let's move on to the next question. अच्छा, फॉर्मूला भी यही है, फॉर्मूला देख रहे हो क्या है, summation of modulus of x minus x bar divided by n. Formula याद करना जरूरी है? यस, याद करना जरूरी है। क्यों सर, हम कॉमन सेंस लगाकर कर तो रहे, थ्योरेटिकल क्वेश्चन अगर आ गया तो ना। Following is a formula for mean deviation of an individual series. जब तक फॉर्मूला नहीं पता होगा तब तक कैसे, ठीक है। वैसे मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया हुआ होगा ना तो इवेंचुअली आप लोग अपने आप फॉर्मूला समझने लग जाओगे। मुझे याद बात थोड़ी रहता है फॉर्मूला, ऑनेस्टली बता रहा हूं। When I wrote this formula I had I have written it completely from my memory, ठीक है। लेकिन मेमोरी क्यों, from my understanding of this process, right. तो जब मैंने अभी ये स्लाइड बनाई, तो अभी ये स्लाइड बनाने से पहले जब मैंने ये वाला फॉर्मूला डाला तो ये सिर्फ और सिर्फ अपने मेमोरी के बेसिस पर डाला, और मेमोरी में भी अंडरस्टैंडिंग है, मेमोरी में ये फॉर्मूला नहीं है फीड, ठीक है। एनीवे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, <clears throat> what is the value of mean deviation about mean? Appropriate measure of central tendency is what? Mean for the following numbers, ठीक है। तो अभी हम लोग पहले x बार निकाल लेते हैं। What is x bar? Calculator देवता प्रकट हो महाराज, हमें आपकी जरूरत है। 5 plus 8 plus 6 plus 3 plus 4, 5 plus 8 plus 6 plus 3 plus 4 divided by कितने ऑब्जर्वेशंस हैं, 1 2 3 4 5, 5.2 आया आपका मीन, 5.2 आया मीन, जल्दी बताएं 5.2 आया।
5.2, very good. Qutubuddin, Priyanshu Gupta, Dev Singh 5.2, Keshu Priya, Garvit, very good, 5.2 आ गया। Now you need to calculate the deviations from 5.2। उन डिविएशंस का आपको पॉजिटिव करना है और उनका आपको एवरेज लेना है, ठीक है। आप लोग चाहो तो इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। Although I would not advise you to write all of this, ठीक है। आप लोग आगे अभी शुरुआत में चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन हम लोग इसको बहुत आराम से डायरेक्टली कैलकुलेटर पर कर सकते हैं। कैसे? 5 माइनस फाइव बाई टू, हर ऑब्जर्वेशन का मीन से डिविएशन लेना है, उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, उसको मेमोरी में डालना है, divided by number of observations, ये तो करना है, ठीक है। तो देखो 5 minus 5.2 is equal to negative आया, plus minus m plus, 8 minus 5.2 is equal to positive ही आया, m plus, 6 minus 5.2 is equal to positive आया, m plus, 3 minus 5.2 is equal to negative आया, प्लस माइनस पॉजिटिव। उसके बाद 4, 4 minus 5.2 is equal to plus minus m plus MRC divided by 1 2 3 4 5, क्या आ रहा है आंसर? 1.44। दैट्स इट, ठीक है, that's it. Very good, very good. Prashant, Abhay, Rupali, Keshu, Kritika, Rohit, Rishi, Keshu, Meera, Akshad, Kritika, Mayansh, very good. सभी का आ गया 1.44। यो सबको समझ में आ गया, बोलो निष्ठे निष्ठे निश निष्ठेन निष्ठे निष्ठे निश निष्ठेन निष्ठे निष्ठे निश निष्ठेन, बोलो निष्ठेन निष्ठेन निश निष्ठेन। Next question, what is the value of mean deviation about mean for the following observations? आ जाओ इन ऑब्जर्वेशंस का पहले मीन निकालते हैं क्योंकि अबाउट मीन पूछा हुआ है, ठीक है। तो first we have to calculate the mean of these observations. What is x bar? What is x bar? Let's see. इतने सारे ऑब्जर्वेशंस हैं, चलो कितने फिफ्टीज हैं? 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7, 7 फिफ्टीज हैं, ठीक है। तो क्या मैं 7 इंटू फिफ्टी कर सकता हूं? 50 को आप 7 बार जोड़ोगे 7 इंटू फिफ्टी आएगा ना, एम प्लस कर दिया। उसके बाद सिक्सटीज कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7, 7 सिक्सटीज हैं, ठीक है। तो 7 इंटू सिक्सटी ये आ गया M plus, right. MRC divided by 14 observations है, 55 is the mean, 55 is the mean, ठीक है। आई होप ये वाली चीज समझ में आ रही होगी ये कैसे किया। अब सुनो, ये भी एक ट्रिक हो गई, ठीक है, ये भी क्या हो गई, ये ट्रिक हो गई। अब ये ट्रिक क्या कहीं पर लिखी हुई है, क्या मैं इसको लिखवाऊं, क्या मैं इसको रटवाऊं? नहीं, इस क्वेश्चन में देख के पता चल रहा है सिर्फ दो ही टाइप के ऑब्जर्वेशंस हैं, 50 और 60। ठीक है, अब आप क्या करते, आप क्या करते, six fifty plus sixty plus fifty plus fifty plus sixty plus sixty plus sixty plus fifty plus fifty plus fifty plus sixty plus sixty plus sixty plus fifty. एक तो कंफ्यूजन इतना ज्यादा होता, ठीक है, प्लस बटन दबाने में अगर कहीं पर कोई गलती हो गई तो problem, right. So these are the tricks that will come to your mind when when you will practice it regularly. ठीक है, मुझे किसी ने ये ट्रिक्स बताई तो नहीं है। In fact to be very honest with you, I have never used this in any of my previous batches. जिस तरह से मैंने अभी इस वाले क्वेश्चन में एवरेज निकाला, I had never used this method in any of my previous batches. अभी पढ़ाते पढ़ाते दिमाग में आ गया, लगा दिया। ठीक है, इट्स कॉमन सेंस। सात बार पचास को जोड़ना है, सात बार साठ को जोड़ना है। ठीक है, सात बार पचास को जोड़ना होगा तो सेवन इंटू फिफ्टी, सात बार साठ को जोड़ना होगा तो सेवन इंटू सिक्सटी, बस। ठीक है, उन दोनों को आपस में टोटल कर दो, divided by number of observations, number of observations is fourteen. ठीक है, तो फिफ्टी फाइव आ गया आपका मीन। और अगर आपका मीन फिफ्टी फाइव आ गया तो अब देखो, अब देखो जी, ओके अंडरस्टैंड, 50 माइनस फिफ्टी फाइव कितनी बार होगा? सेवन टाइम्स होगा। 50 माइनस फिफ्टी फाइव सेवन टाइम्स होगा। ठीक है, तो देखो 50 माइनस फिफ्टी फाइव ये सेवन टाइम्स होगा। हमें क्या ये नेगेटिव डिविएशन चलेगा? नहीं, हमें पॉजिटिव चाहिए, हमने किया प्लस। ठीक है, 50 माइनस फिफ्टी फाइव ये सात बार आएगा, इसी को इंटू सेवन कर दो तो कोई दिक्कत? I don't think so, M plus. Similarly 60 minus fifty five भी होगा, 60 माइनस फिफ्टी फाइव भी सेवन टाइम्स आएगा, 60 माइनस फिफ्टी फाइव ये अपने आप ही पॉजिटिव में आया है, into seven is equal to M plus. D absolute deviations का सम टोटल ये रहा सर, एब्सोल्यूट डिविएशंस का सम टोटल ये रहा आपके सामने कि आपको इंडिविजुअली 50 माइनस फिफ्टी फाइव फिर प्लस माइनस 60 माइनस फिफ्टी फाइव कोई दिक्कत नहीं है, 50 माइनस फिफ्टी फाइव फिर प्लस माइनस, क्या आपको ऐसे करने की जरूरत है? नहीं। तो ये आपको प्रेजेंस ऑफ माइंड पे डिपेंड करता है कि आप कितनी जल्दी क्वेश्चन को समझ पा रहे हो। That is why I said कि जो भी रटने वाला होगा वो ये नहीं समझ पाएगा चीजों को, वो ये क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएगा। तो you need to be alert, you need to be vigilant, you need to be completely into a question when you are solving it, right. ये हो गया, डिवाइडेड बाय चौदह ऑब्जर्वेशंस है आपके पास, आंसर आ गया फाइव। सबको समझ में आ गया? बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे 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 निष्ठ निष्ठे, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे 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 निष्ठ निष्ठे, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे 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 निष्ठ निष्ठे, बोलो निष्ठे निष्ठे निष्ठ निष्ठे। We'll move on to the next question. ये रहा आपके सामने। अब आपसे क्या पूछ लिया है? अब आपसे पूछा है mean deviation about mode for the numbers. So what is the appropriate measure of central tendency in this question? The appropriate measure of central tendency in this question is mode. और अब आपको याद करना पड़ेगा याद लाना पड़ेगा कि मोड का मतलब क्या होता था। तो what did I say? I said measures of dispersion will not let you forget measures of central tendency. और ये मैंने कल भी बता दिया था कि if somebody is thinking कि oh I haven't done measures of central tendency but I'll still come to measures of dispersion classes and I'll, and I'll be able to understand everything, you're making a fool of yourself. ठीक है, you're making a fool of yourself. ठीक है, <clears throat> मैं ये भी बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि हाँ थोड़ी सी मेहनत लगेगी लेकिन समझ में आ जाएगा। ऑफ कोर्स थोड़ी सी ज्यादा मेहनत लगेगी समझ में आ जाएगा, बट अपने दिमाग को उतना लोड क्यों देना, सीक्वेंशियली चलो ना यार, आराम आराम से करो ना चीजों को। ठीक है, Alright, the mean deviation about mode for the following numbers, right? Again, we have to apply our understanding, not rectification. We have to apply our understanding. सबसे पहले तो appropriate measure of central tendency निकाल लेते हैं, ठीक है? Appropriate measure of central tendency क्या है यहाँ पर? Mode है। तो what will be the mode of these numbers? 4 by 11, 6 by 11, 8 by 11, 9 by 11, 12 by 11, 8 by 11. Clearly, the number 8 by 11 is occurring two times. ठीक है, बाकी सारे नंबर्स पूरी सीरीज में एक बार अकर कर रहे हैं, तो 8 by 11 is a mode. Very good. Anubhav, Vishnu, Paras, Rupali, Anubhav, Tisha, Ujma, Ishika, Kunal, Akshad, Mayansh, Abhay, Anushka, very good. ठीक है, आप सब लोग बिल्कुल ठीक कह रहे हो। इसका मोड क्या हो गया? इसका मोड हो गया 8 बाई 11। इसका मोड हो गया 8 बाई 11, राइट। अब आपको हर ऑब्जर्वेशन का डिविएशन लेना है इससे, तो 4 by 11 minus 8 by 11 will be what? 4 by 11 minus 8 by 11 करके देख लो। 4 by 11 minus 8 by 11 क्या आएगा? माइनस 4 बाई 11 आएगा, माइनस 4 बाई 11 आएगा। ठीक है, इसका पॉजिटिव 4 बाई 11 हो जाएगा, राइट। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो, तो 4 by 11 minus 8 by 11, इसका absolute deviation will be 4 by 11, ठीक, plus 6 by 11 minus 8 by 11, this will be what? Minus 2 by 11, ठीक है, 6 by 11 minus 8 by 11 minus 2 by 11, इसका absolute deviation will be 2 by 11, ठीक, plus 8 by 11 minus 8 by 11 0, plus 9 by 11 minus 8 by 11 will be 1 by 11, plus 12 by 11 minus 8 by 11 8 9 10 11 12 4 by 11, ठीक है, 4 by 11 ऑलरेडी प्लस में है, 8 by 11 minus 8 by 11 this is plus 0, divided by कितने ऑब्जर्वेशंस हैं आपके पास? 1 2 3 4 5 6, you have 6 observations. This is your answer, this will be your answer. ठीक है, तो देखो ये क्या आएगा आपका 4 5 6 7 8 9 10 11, 11 by 11 upon 6 क्या आएगा ये? 11 by 11 upon 6, 11 by 11 upon 6, तो ऊपर क्या हुआ? 1 हो गया ना, 1 बाई 6।
ये सिर्फ इसलिए हो पाया क्योंकि हमें कॉन्सेप्ट पता था। क्या था कॉन्सेप्ट? कि आप एक appropriate measure of central tendency निकालो, उससे हर ऑब्जर्वेशन का डिविएशन लो, उन डिविएशंस को पॉजिटिव में कन्वर्ट करो अगर वो नेगेटिव में है तो, और उन सभी पॉजिटिव डिविएशंस का सिंपल एवरेज ले लो। That is it, that's it, ठीक है, that's the, that's the concept of mean deviation. नहीं तो ट्रस्ट मी गाइस, इस वाले क्वेश्चन में लोगों को इतनी प्रॉब्लम होती है, इतनी प्रॉब्लम होती है। एक तो मोड देख के डर जाते हैं, ठीक है, एक तो मोड देख के डर जाते हैं, अरे बाप रे बाप मीन डिविएशन अबाउट मोड बोला है, और उसके बाद ये ऑब्जर्वेशंस ऐसे खतरनाक 11 11 11 बाई 11 बाई 11, अरे फ्रैक्शनल ऑब्जर्वेशंस, व्हाट्सएप सर ये वाला क्वेश्चन नहीं हो रहा, can you please explain me this question, ठीक है, टेलीग्राम सर ये वाला क्वेश्चन नहीं हो रहा, can you please explain me this question, Instagram sir I have a doubt, can I send you the question on WhatsApp, please will you clarify my doubt. डर, अरे डर से मत डर, डर का सामना कर, ठीक है। तो ये वाली चीज हो जाती है आपकी। वंस अगेन देख लो, बहुत ही सिंपल हो गया। इन ऑब्जर्वेशंस में से आपको मोड निकालना है। The appropriate measure of central tendency in this question is what? Mode. इनमें से आपने मोड निकाला, what is mode? 8/11, ठीक है, 8/11 इज अ मोड। अब मोड आ गया आपका appropriate measure of central tendency. आपने हर ऑब्जर्वेशन का इससे डिविएशन निकाला, ठीक है। 4/11 minus 8/11 is what? Minus 4/11, उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट किया 4/11, ठीक है, तो ये आ गया 4/11। 6/11 minus 8/11 is what? Minus 2/11, positive में कन्वर्ट किया 2/11। 8/11 minus 8/11 is 0, 9/11 minus 8/11 is 1/11, 12/11 minus 8/11 is 4/11, 8/11 minus 8/11 is 0, ठीक है। ये आपके डिविएशंस आ गए, इनका आपको एवरेज लेना है। टोटल 6 ऑब्जर्वेशंस है, एवरेज कैसे लेते हो? इन सब का सम टोटल डिवाइडेड बाय 6। ऊपर वालों को जब आप सम टोटल करोगे तो क्या आएगा? 4/11 प्लस 2/11 प्लस 0 प्लस 1/11 प्लस 4/11 प्लस 0, ठीक है। अभी अगर आपके डिनोमिनेटर्स में सारा 11 11 है तब तो आप न्यूमरेटर्स को बिना एलसीएम वगैरह लिए ऐड कर सकते हो ना, आई होप इतना पता होगा सब लोगों को, ठीक है। अगर डिनोमिनेटर्स में सबका 11 है तो ये तो सेकंड स्टैंडर्ड की मैथ्स है, ठीक है, सेकंड क्लास में पढ़ाया जाता है ये कि अगर आपके फ्रैक्शंस में डिनोमिनेटर सेम है तो आप न्यूमरेटर्स को एवं ही ऐड कर सकते हो, आपको कोई एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है। This is second standard maths, ठीक है। तो 4 5 6 7 8 9 10 11, राइट। तो न्यूमरेटर में आ गया 11, डिनोमिनेटर में आ गया 11, 11 by 11 divided by 6, 11 by 11 divided by 6. What is 11 by 11? 11 by 11 is 1, 1 divided by 6 is your answer. सबको समझ में आ गया? बोलो निष्ठे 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 निष्ठे, ठीक है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। नाउ अब देखो, अब आपसे भाई साहब पूछ लिया इसने coefficient of mean deviation about mean for the first 9 natural numbers, ठीक है। The coefficient of mean deviation about mean for the first 9 natural numbers. What are the first 9 natural numbers? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. These are the first 9 natural numbers, ठीक है। आपसे Mean Deviation पूछा, आपसे कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation पूछा है अबाउट द मीन। तो पहले तो चलो आओ इसका मीन निकालें, पहले तो इन ऑब्जर्वेशंस का मीन निकालें, ठीक है। तो मीन कैसे निकलेगा?
One plus two plus three plus four plus five plus six plus seven plus eight plus nine divided by nine. Mean आ गया फोर्टी फाइव, सॉरी मीन आया फाइव, फोर्टी फाइव नहीं, मीन आया फाइव, हाँ मीन आ गया, मीन आ गया फाइव। ठीक, अब Mean Deviation निकालो, पहले तो Mean Deviation निकालो। अच्छा एक मिनट, जिनको भी ये नहीं समझ में आया है, आपको कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation निकालना है। कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation का फॉर्मूला क्या होता है? कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation का फॉर्मूला होता है mean deviation about A upon A into hundred. ठीक है, अभी कोएफिशिएंट नहीं समझ में आएगा, कोएफिशिएंट नहीं समझ में आएगा, अभी तक समझाया ही नहीं है कोएफिशिएंट क्या होता है, कोएफिशिएंट का मतलब क्या है, कोएफिशिएंट का यूज क्या है, कोएफिशिएंट अभी तक समझाया ही नहीं है। ठीक है, इट्स लाइक जब आप बहुत छोटे होते हो ना, तब आपको लगता है यार शादी करने का फायदा क्या है। ठीक है, फिर जब आप बड़े होते हो धीरे धीरे और आपको प्यार होता है, तब आपको लगता है हाँ यार मैं इस लड़की से या इस लड़के से मैं शादी करूंगा। ठीक है, इस लड़की से मैं शादी करूंगा, इस लड़की से मैं, इस लड़के से मैं शादी करूंगी, समझ लेना उस बात को। ठीक है, तो Mean Deviation मतलब जो भी कोएफिशिएंट है ना, कोएफिशिएंट इट्स लाइक पहले आप बच्चे हो, Mean Deviation हो, आपको शादी का कुछ समझ में नहीं आ रहा कि पता नहीं करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए क्या है। बचपन में तो एवरीबॉडी इज लाइक मैं शादी कभी नहीं करूंगा, मैं भी बचपन में बहुत बोलता था, आई वाज हेल बेंट कि मैं कभी शादी नहीं करूंगा। ठीक है, उसके बाद मैं ही सोचा था नहीं यार जल्दी से शादी करते हैं। ठीक है, तो क्योंकि गर्लफ्रेंड बन गई थी because I was in a relationship. तो धीरे धीरे जब आप बड़े होते हो तो आपको लगता है कि हाँ शादी कर लेनी चाहिए। तो ये कोएफिशिएंट वही चीज है, अभी आपको पता ही नहीं कि कोएफिशिएंट की फायदा क्या है, कोएफिशिएंट का मतलब क्या है, कोएफिशिएंट का यूज क्या है। ठीक है, लेकिन अभी धीरे धीरे दो चार क्लासेस के बाद आपको कोएफिशिएंट का मतलब, यूज सब कुछ पता चल जाएगा, तो आप लोग बहुत आराम से कोएफिशिएंट को समझ पाओगे। अभी कोएफिशिएंट को आपको सिर्फ याद करना है, for the time being you only have to memorise the coefficients. अब इधर देखना बहुत ध्यान से, coefficient of mean deviation is mean deviation about A upon A into 100. And what is A? A is the appropriate measure of central tendency. इस वाले केस में what is the appropriate measure of central tendency? Appropriate measure of central tendency is mean. ठीक है, कोएफिशिएंट निकालने के लिए भी आपको सबसे पहले क्या चाहिए? आपको सबसे पहले Mean Deviation तो चाहिए। ठीक है, तो आप क्या करोगे, पहले Mean Deviation निकाल लो, उसके बाद कोएफिशिएंट के फॉर्मूले में वैल्यूज पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आ जाओ सबसे पहले हम लोग Mean Deviation निकालते हैं। तो your observations are 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ठीक है, तो इसका मीन हम लोगों ने निकाल लिया था, इसका मीन आ गया था 5।
इसका मीन आ गया था 5। और अभी Mean Deviation हम कैसे निकालते हैं, Mean Deviation आपका कैसे आएगा, इन ऑब्जर्वेशंस का मीन से deviation divided by 5, divided by 9, ठीक है। तो 1 minus 5, 1 minus 5 is equal to plus minus m plus, 2 minus 5 is equal to plus minus m plus, 3 minus 5 is equal to plus minus m plus, ठीक है, 3 हो गया। 4 minus 5 is equal to plus minus m plus, 5 minus 5 is equal to m plus, 6 minus 5 is equal to m plus, 7 minus 5 is equal to m plus, 8 minus 5 is equal to m plus, 9 minus 5 is equal to m plus, MRC divided by 9, this is your mean, ठीक है, this is your mean deviation basically. 2.2222 is your mean deviation, ठीक है ना, 2.2222 is your mean deviation. तो मैं एक काम करता हूं, इसको फ्रैक्शन में ही रहने देता हूं, अभी मैं इसको फॉर द टाइमिंग फ्रैक्शन में ही रहने देता हूं, तो, अ, या फ्रैक्शन में करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, चलो फ्रैक्शन में रहने देते हैं इसको। क्या था, 20 by 9, 20 by 9 was my mean deviation, ठीक है, my mean deviation is 20 by 9, right. अब मुझे कोएफिशिएंट जब निकालना है तो कोएफिशिएंट क्या आएगा, 20 by 9 divided by a which is 5 into 100, that's it, ठीक है। तो mean, uh, coefficient of mean deviation will be what, mean deviation about a which is 20 by 9, 20 by 9 divided by a which is 5 into, ठीक है, तो 20 by 9, 20 by 9 divided by 5 into क्या आता है, 44.4444 आपका आंसर आता है, राइट, 44.44 आपका आंसर आता है। अब you can try the options, 200 by 9 कितना आ रहा है, 200 बाई 9 ना, 80 भी नहीं, 400 बाई 9 कितना आया, 44.4444, option C is the answer. I hope सबको समझ में आ गया। बोलो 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 बोलो, कम ऑन कम ऑन एवरीबॉडी बोलो, राइट। तो ये आपका हो गया सर 44.444444। This completes your mean deviation about, uh, you know whatever, uh, central tendency for individual series. अच्छा नहीं, अभी तो और है, हाँ, अभी तो और है, चलो आ जाओ करते हैं। Find the mean deviations about median. अच्छा अब अबाउट मीडियन है, क्या बात है, अब ये अबाउट मीडियन है, and also the corresponding coefficient for the following profits for a firm during the week. ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो अभी आपका appropriate measure of central tendency क्या हो गया, मीडियन हो गया। तो पहले इस सीरीज में आपको मीडियन निकालना है। What did I say, measures of dispersion will not let you forget measures of central tendency, right? तो अभी आप इसका मीडियन निकालने के लिए what is the first step in calculating the median of a, of an individual series? You make sure that your series is in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। तो आज सबसे पहले तो इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं, ठीक है। Do not, please do not say that the median is 70, ठीक है, just by looking at this.
Just by looking at this you can not say कि अच्छा median is the middle most term, तो यहां पर 70 is the middle most term, तो ये आपका मीडियन हो जाएगा। No, that will be wrong, that will be absolutely wrong. ठीक है, तो you have to first arrange these terms into ascending order. तो 52, 56, 52, 56, फिर 68, 70, 68, 70, फिर 75, 80, 82, 75, 80, 82, 75, 80, 82। अब आप कहो कि मीडियन आपका 70 है, ठीक है, तो कई सारे लोग बोलेंगे हे, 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 सर फालतू में ऐसे किया, यहां से भी तो मीडियन वही आ रहा था, इस वाले क्वेश्चन में कोइंसिडेंटली आ गया, ठीक है, तो ज्यादा हे, हे करने की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, सो ये आपका मीडियन आ गया। Now this is your appropriate measure of central tendency. Median is equal to 70। आओ इसका Mean Deviation निकालते हैं। 52 minus 70, 52 minus 70 is equal to plus minus m plus 56 minus 70 is equal to plus minus m plus 68 minus 70 is equal to plus minus m plus 70 minus 70 is equal to m plus 75 minus 70 is equal to m plus 80 minus 70 is equal to m plus 82 minus 70 is equal to m plus, और भी कुछ है नहीं, तो MRC divided by कितने हो जाए, 1 2 3 4 5 6 7, 8.71428। भाई साहब भयंकर, मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि मुझसे कोई गलती हुई है, तो मैं एक बार फिर से इसको कर लेता हूं, ठीक है। 52 by sorry 52 minus 70 is equal to plus minus m plus, फिर 56 minus 70 is equal to plus minus m plus, 68 minus 70 is equal to plus minus m plus, 70 minus 70 is equal to m plus, फिर 75 minus 70 is equal to m plus, 80 minus 70 is equal to m plus, 82 minus 70 is equal to m plus. MRC 61, हाँ तो ठीक है, 61 डिवाइडेड बाई कितने ऑब्जर्वेशंस, 1 2 3 4 5 6 7, तो 61 divided by 7 is my mean deviation. Mean deviation is 61 divided by 7, ठीक है, 61 divided by 7, this is my mean deviation. तो अभी कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation क्या हो जाएगा, coefficient of mean deviation will be mean deviation about mean about median into, ठीक है। तो Mean Deviation कैसे आया? डिविएशंस का एवरेज, ठीक है। Concept समझना बहुत जरूरी है। Mean Deviation कैसे आया? Mean Deviation आपका कैसे आया? डिविएशंस का एवरेज। डिविएशंस कहां से? डिविएशंस मीडियन से। कौन से डिविएशंस? Absolute deviations. Absolute deviations का एवरेज लेके आपके पास Mean Deviation आ गया। अभी कोएफिशिएंट निकालने के लिए mean deviation divided by the measure of central tendency which is your median in this case into 100, तो this will give you your answer. अच्छा, ये सारे के सारे प्रॉफिट्स आपके थाउजेंड्स में हैं, तो जो भी आपका आंसर Mean Deviation का आएगा वो थाउजेंड्स में आएगा, ठीक है। और ये तो ऐसे ही आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो 61 बाई 7 अगर हम लोग कर रहे थे, 61 बाई 7 इंटू 1000, ठीक है ना, तो आपका आंसर हो जाएगा 8714.28, राइट। तो ऑप्शन बी तो आपका एलिमिनेट हो गया, it could either be 8714.28 option A हो सकता है आपका आंसर, या ऑप्शन सी आपका आंसर हो सकता है, ठीक है। अब आ जाओ कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation निकालते हैं, तो 61 बाई 7 अपॉन 70 इंटू 100, कितना हुआ ये? 12.44। ये option C is the answer, option C is the answer. I hope सबको समझ में आ गया। बोलो निष्ठेन, बोलो निष्ठेन, बोलो निष्ठेन, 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 ठीक है। तो Mean Deviation इंडिविजुअल सीरीज में we did a lot of questions के mean deviation about mean low, we did one question mean deviation about mode low, we also did one question mean deviation about median ले लो, और हम लोगों ने जहां पर जरूरत थी कोएफिशिएंट ऑफ Mean Deviation भी निकाल लिया है, ठीक है। अभी डिस्क्रीट सीरीज का देखते हैं, बड़ा सिंपल है, डिस्क्रीट सीरीज में भी कोई दिक्कत नहीं है, एग्जैक्टली सेम तरीके से आपको फंक्शन करना है, एग्जैक्टली सेम तरीके से। बस फॉर्मूले में क्या हो जाता है, जब आप उसका एवरेज लोगे, Mean Deviation क्या है, डिविएशंस के, डिविएशंस का एवरेज है, ठीक है। अभी फ्रीक्वेंसी से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, अंडरस्टैंड, सोचो, हम एक एक ऑब्जर्वेशन का डिविएशन निकाल के why are we multiplying it with the frequency, ठीक है। याद करो जो अभी हम लोगों ने किया था एक क्वेश्चन जिसमें 50 50 50 50 60 50 60 50 60 50 60 चल रहा था, ये वाला क्वेश्चन किया था, ये वाला, क्या मैं इसको डिस्क्रीट सीरीज की तरह से ऐसे लिख सकता हूं? मैं इस सीरीज को, ये जो इंडिविजुअल सीरीज है इसको मैं डिस्क्रीट सीरीज की तरह से इस तरह से लिख सकता हूं ना, एक्स और एफ, एक्स की वैल्यू 50 अकरिंग 7 टाइम्स, एक्स की वैल्यू 60 अकरिंग 7 टाइम्स। तो मैंने कैसे किया, जब मैंने Mean Deviation निकाला तो मैंने कैसे किया था, 50 माइनस 55 किया था, 50 माइनस 55 उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट किया और उसको 7 से मल्टीप्लाई किया। याद आ रहा है? याद नहीं आ रहा तो रिवाइंड करके देख लेना बाद में, ठीक है। मैंने क्या किया था, मैंने 50 माइनस 55 किया तो मेरा आया माइनस फाइव, मैंने इसका मॉड्यूलस ले लिया, मेरा आ गया प्लस फाइव, और मैंने उसको मल्टीप्लाई कर दिया था 7 से, मैंने उसको मल्टीप्लाई कर दिया था 7 से, ठीक है, और फिर मैंने 60 माइनस 55 किया which already came to plus 5, फिर मैंने उसको मल्टीप्लाई कर दिया 7 से, यही तो किया। मतलब हर ऑब्जर्वेशन को मैंने उसके appropriate measure of central tendency से डिविएट करवाया, उसकी पॉजिटिव वैल्यू ली और उसको मल्टीप्लाई किया किससे, the number of times that this observation occurred in this data, the number of times that this observation occurred in this data. और डिस्क्रीट सीरीज में जो फ्रीक्वेंसी है वो यही तो कहती है, डिस्क्रीट सीरीज में जो फ्रीक्वेंसी है वो यही तो है। How many times this data is occurring in this, uh, uh, how many times this observation is occurring in this data, right? तो अगर आपका सपोज x, अगर आपका सपोज x 50 है जो कि 7 बार अकर कर रहा है और appropriate measure of central tendency आपकी 55 है, तो डोंट यू थिंक कि आपने ऑब्जर्वेशन को इससे डिविएट करवाया, माइनस फाइव आया, उसके बाद इसका मॉड लिया गया, देख रहे हो, मॉड लिया गया, मॉड लिया गया और उसको फिर फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर दिया गया। इसी तरह से हर ऑब्जर्वेशन के साथ किया गया और divided by the total number of observations which in this case is the summation of frequency. ठीक है, गेटिंग इट? आई होप सबको समझ में आ रहा है। दिस मेक्स कंप्लीट सेंस, एकदम लॉजिकल चीज है, मैं कोई भी मतलब इलॉजिकल चीज नहीं बता रहा हूं, राइट? और ना फॉर्मूला आप लोगों को रटवा रहा हूं। Mean deviation का मतलब मैं आप लोगों को बता चुका हूं, इंडिविजुअल सीरीज में कई सारे क्वेश्चंस करके दिखा चुका हूं। इंडिविजुअल सीरीज का ही एक क्वेश्चन एक्सीडेंटली मैंने उससे आज से पहले कभी उस तरह से किया नहीं था, लेकिन अभी क्योंकि दिमाग में आ गया तो कर दिया, तो आपको बता दिया, और ये डिस्क्रीट सीरीज में आ गया। ठीक है, अभी इधर देख लो, what is the mean deviation about mean for the following distribution. ठीक है, तो आ जाओ फटाफट से इसको करते हैं, फटाफट से। What is the mean deviation about mean for the following distribution. तो सबसे पहले हमें मीन निकालना होगा, सबसे पहले हमें मीन निकालना होगा। कैसे आता है? Summation of frequency, summation of f x upon summation of f. Hmm, measures of dispersion will never let you forget measures of central tendency. ठीक है, अभी अगर डिस्क्रीट सीरीज का मीन निकालना याद नहीं है तो गए, right? Summation f x upon summation f. तो क्या सबसे पहले समेशन एफ कर लेते हैं, 3 plus 4 plus 6 plus 5 plus 3 plus 2, 5 plus 3 plus 2, ये तो आ गया आपका summation of frequency which is 23। ठीक है, समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी 23। अब देखो समेशन ऑफ एफ एक्स करना है आपको, ठीक है, तो 5 into three is equal to m plus 10 into 4 is equal to m plus 15 into 6 is equal to m plus 20 into 5, 20 into 5 is equal to m plus 25 into 3, 25 into 3 is equal to m plus और 30 into 2 is equal to m plus MRC divided by 23, 380 by 23, ये आपका मीन है, 380 by 23, 380 by 23 is your mean. Yes.
16.52 is your mean, 380 by 23 is your mean, right? अब आपको क्या करना है, 5 minus this into this m plus, 10 minus this into this m plus, 15 minus this into this m plus, 20 minus this into this m plus, 25 minus this into this m plus, 30 minus this into this m plus. इस तरह से आपको करना है, ठीक है। तो अभी टाइम बचा है या नहीं बचा है? 1253 हुआ है। I think we can do it, I think we can do it, ठीक है। तो देखो जी, let's see, 380 minus 23, 380 by 23 minus 5, positive है, बड़ी अच्छी बात है, into 3 is equal to m plus. फिर से 380 by 23 माइनस दूसरी ऑब्जर्वेशन 10, पॉजिटिव है, very good, into 4 is equal to m plus. फिर 380 by 23, 380 by 23 minus 15, positive है, very good, into 6 is equal to m plus. फिर 380 by 23 minus 20, negative आ गया, प्लस माइनस इनटू इसकी frequency 5 is equal to m plus. उसके बाद 380 by 23 minus 25, minus आ गया, प्लस माइनस इनटू इसकी frequency 3 is equal to m plus. फिर 380 by 23 is equal to minus 30, negative आया, plus minus into corresponding frequency 2 is equal to m plus. Absolute deviation store हो गए मेमोरी में। नाउ कई सारे लोगों को लग रहा होगा कि सर अभी तक तो हम 5 माइनस ये करते थे, 10 माइनस ये करते थे, अब इस वाले क्वेश्चन में आपने अपने आप से दिस माइनस दिस कर लिया, फर्क क्या पड़ रहा है? यू टेल मी, फर्क क्या पड़ रहा है? डिविएशंस तो हमें एनीवे पॉजिटिव वाले लेने हैं, ठीक है। तो चाहे हम इसमें, चाहे हम इसमें से इसको माइनस करके पॉजिटिव वैल्यू लें, चाहे हम इसमें से इसको माइनस करके पॉजिटिव वैल्यू लें, बात तो एक ही है, हमें तो एब्सोल्यूट डिविएशन चाहिए ना, हमें एब्सोल्यूट डिविएशन चाहिए, हमें कौन सा साइन से फर्क पड़ रहा है। तो चाहे इससे इसको माइनस करो या इससे इसको माइनस करो, क्या फर्क पड़ रहा है? हमें तो अल्टीमेटली पॉजिटिव डिफरेंसेस चाहिए। पॉजिटिव डिफरेंसेस को हम लोगों ने यहां पर मेमोरी में डाल लिया है। Memory recall divided by this, sorry memory recall divided by the summation of frequency, यानी 23। Mean deviation कितना आया? Mean deviation आ गया आपका 5.80। Mean deviation is 5.80। अरे तो है ही नहीं, क्या इसको ऑप्शन आंसर क्या है? सेट सी का क्वेश्चन 1 का आंसर क्या है?
सेट सी के क्वेश्चन वन का आंसर है 6.07। कैसे? आई थिंक कुछ गड़बड़ी हुई है फिर। नहीं, आई थिंक फिर कुछ गड़बड़ी हुई है, हो सकता है कैलकुलेशन में गड़बड़ी हो सकती है, नॉट अ बिग डील, ठीक है। आप लोग सी बता रहे हो तो हो सकता है मेरे से कैलकुलेशन में कोई गड़बड़ी हुई होगी, ठीक है, it's not a big deal, होता है, ठीक है, ऐसा बहुत आराम से हो सकता है, बिल्कुल पॉसिबल है, राइट। आ रहा है मेरा सी आ गया, वेरी गुड, आप लोगों का सी आ गया, द टोटल विल बी 139.5652। चलो ठीक है, तो हो सकता है वही वही बात होगी ना, हो सकता है मैंने कोई ऑब्जर्वेशन गलत ले लिया होगा, ठीक है। क्या बता रही है ये खुशी जैन? 139 बता रही है, तो मेरा 133 आ रहा है, तो क्लियरली मेरे टोटल में प्रॉब्लम आ रही है कहीं से, ठीक है। तो इसको हम लोग एक बार फिर से चाहो तो देख सकते हैं। अच्छा ये 380 बाई 23 ये तो सही होगा, 380 बाई 23 ये तो सही होगा ना, 380 by 23 minus 5 is into 3 is equal to m plus 380 by 23 minus 10 is equal to into 4 is equal to m plus, फिर 380 by 23 minus 15 is equal to into 6 is equal to m plus, फिर 380 by 23 minus 20, ये आ गया, अभी सही आ गया, ठीक है। तो हो सकता है कोई नंबर टाइप वाइप करने में गलती हो गई होगी, ठीक है। तो दिस डिवाइडेड बाय 23 और अब आपका आंसर आ गया 6.07, ठीक है। तो I must have you know mispressed a button और समथिंग, कोई बटन गड़बड़ी हो गया होगा, ठीक है। चलो सर बहुत बढ़िया, thank you so much everyone. क्या हुआ वॉइस में? ठीक है, चलो सर बहुत बढ़िया, वॉइस सही तो आ रही है, ठीक है। चलो sir thank you so much everyone. अभी आप लोगों के लिए क्या कुछ होमवर्क दिया जा सकता है? ये क्वेश्चन होमवर्क कर लेना, पेज 15.35 एग्जांपल 15.2.6 एग्जैक्टली वैसे ही होगा जैसे इंडिविजुअल सीरीज में किया। So do this question as a homework, ठीक है, और ये वाला क्वेश्चन भी होमवर्क में कर लेना, राइट। तो आपके पास दो क्वेश्चंस होमवर्क में है, 15.2.6 एग्जांपल ये वाला होमवर्क में है, ठीक है, और ये वाला क्वेश्चन भी आपके पास होमवर्क में है, सेट सी का question number 2, this is your homework. हमारा एकाग्रता बैच फॉर दिसंबर 2023 स्टार्ट हो चुका है फ्रॉम 24th ऑफ अप्रैल। ये उस बैच की हाईलाइट्स है, ये उस बैच का टाइम टेबल है। जब भी आप अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लें तो आप प्लीज यहां पर मेरा कोड यूज कर लें निश10, उसको अप्लाई कर दीजिएगा तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। मैं आपको फटाफट से बता देता हूं अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन आप लोग कैसे ले सकते हो। तो all you have to do is just log in to Unacademy's website, वहां पर आपको अपना गोल सेलेक्ट करना होगा ca foundation. उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा, आप यहां पर सब्सक्रिप्शन प्लान्स पर क्लिक करोगे। सब्सक्रिप्शन प्लान्स पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहां पर तीन ऑप्शन आएंगे, प्लस, आइकॉनिक और सेंटर।
आप यहां पर गेट प्लस पर क्लिक कर दीजिएगा। गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहां पर ऑप्शंस आ जाएंगे। आप अपनी पसंद का टेन्योर चूज करके यहां पर मेरा कोड यूज कर सकते हो निश टेन और इसको आप अप्लाई कर दोगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। अनअकैडमी के डिस्काउंट्स बहुत ही डायनामिक होते हैं, कभी भी नए नए ऑफर्स आते रहते हैं, but any time any offer is going on आप यहां पर मेरा कोड यूज करो निश टेन और आपको वो सारे के सारे ऑफर्स ऑटोमेटिकली अवेल आप लोग कर पाओगे, राइट। अगर आप यहीं पर प्रोसीड टू पे पर क्लिक करते हो तो यहां पर आपके पास ऑप्शन आ जाता है to convert it into a combo subscription as well. आप यहां पर ऐड कर दोगे ca इंटरमीडिएट को तो इससे आप दो साल की वैलिडिटी के लिए ca foundation और इंटरमीडिएट का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। My recommendation for all of you would be to go for combo subscription for two years, जिससे आपका बवाल खत्म हो जाए, फाउंडेशन इंटरमीडिएट सब एक साथ आप लोगों का कवर हो सकता है। Thank you so much for watching this session. Please video को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको सेशन कैसा लगा। I will see you guys later, take care, bye bye.